तो हे गाइस कैसे हो आप सब? ऑलरेडी गाइस कल हमने देख लिया था जहाँ पर BMPS के राउंड थ्री से 24 टीम BMPS से बाहर हो गई है। पर उसके बाद गाइस काफी लोग बात कर रहे थे कुछ टीम्स के बारे में जिनके ऊपर सस्पिशियस था। एंड साथ ही में ये भी बोल रहे थे कि उनकी वजह से कुछ फेमस टीम्स बाहर हो गई है, उनके खिलाफ एक्शन लिया जाना चाहिए। तो इसके बाद गाइस जो भी टीम्स हमको Semi finals में देखने को मिलने वाली है, क्राफ्टन की तरफ से हमको ऑफिशियल पोस्ट देखने को मिला, जो कि ये वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। बट फर्स्ट ऑफ ऑल बात कर लेते हैं प्लेयर्स के बारे में जिनके ऊपर एलिगेशन थे। तो अगर तो गाइस आपको याद है काफी टाइम पहले हमने एक Bgmi Player के बारे में बात करी थी, गॉड बोर्ड, जिनके ऊपर काफी सारे चीटिंग के एलिगेशन थे। तो उनके बारे में बात करते हुए स्नेल ये लिखे, बाय the way सुनने में आया है टीम ड्रैगन्स की तरफ से गॉड बोर्ड खेल रहा है। हाँ वही प्लेयर जो शादी में चला गया था। यहाँ पर गाइस वो बात कर रहे हैं गॉड बोर्ड की पास स्टोरी के बारे में, जब उनका डिवाइस चेक होने वाला था तो उनके टीममेट्स की तरफ से हमको यह सुनने को मिला था वो अभी डिवाइस चेक नहीं करवा सकते हैं, शादी में गए हुए हैं। एंड आगे स्नेल ये लिखे, नाइट आउल से कृष्णा खेल रहा है एंड ये लोग वापस से लाइन खेलेंगे अगर इनको डिस्क्वालीफाई नहीं किया गया and team like soul and G नहीं खेलेगी। क्या ही जमाना आ गया है ना, ट्रू टैलेंट तो अभी बाहर आ रहा है। Then teams के चीटिंग के बारे में गाइस आई फ्लिक भी थोड़ा गुस्सा दिखे, वो ये लिखे, अपेरेंटली अगर एक कोई टीम चीटिंग करती हुई पकड़ी जाती है उनको बैन भी मिल जाता है, भले ही फिर चाहे वो क्राफ्टन के ऑफिशियल टूर्नामेंट्स में हो, तो भी वो टीम्स हमको वापस से खेलती हुई मिल जाती है without the player who got caught. ये सबसे बेहुदा रूल है आज तक का। सो नो मैटर अगर टीम ब्लाइंड, इग्नाइट या फिर ड्रैगन्स में कोई चीटिंग करता हुआ पकड़ा जाता है तो वो चीटर प्लेयर को आउट कर देंगे बस एंड टीम खेलती रहेगी। एंड इसके बाद गाइस टीम ब्लाइंड के एक प्लेयर है नोआ, जिनके ऊपर एलिगेशन था कि वो चीटिंग कर रहे हैं। उनके बारे में स्नेहिल भी ये लिखे थे कि ये टीम के मैनेजर से मेरी बात हुई है एंड वो ये कहे हैं कि अभी तो कोई प्रूफ नहीं है कि नोआ चीटिंग कर रहा है एंड जब तक हमको ऑफिशियल्स की तरफ से कुछ भी सुनने को नहीं मिलता ये प्लेयर खेलता रहेगा। एंड इसके अलावा भी गाइस स्नेहिल की स्टोरीज आप स्क्रीन पोस्ट करके पढ़ सकते हो। एंड इसके बाद गाइस ये सेम प्लेयर जिनके ऊपर एलिगेशन था ब्लाइंड नोआ की तरफ से भी हमको स्टोरी देखने को मिली, वो ये लिखे, मैंने अपने कमेंट्स बंद कर दिए हैं क्योंकि काफी हेट आ रहा है, मैं नहीं चाहता कि इसका मेरी परफॉर्मेंस पर कुछ भी इफेक्ट पड़े। बाकी जो भी पीओवीज वगैरह है वो मैं क्राफ्टन को ऑलरेडी सबमिट कर चुका हूँ। बट इसके बाद गाइस हमको क्राफ्टन की तरफ से वो पोस्ट देखने को मिल गया जो भी Semi finals में टीम हमको अगले चार दिन तक देखने को मिलेगी। तो ग्रुप ए की टीम आप देख सकते हो जहां पर होने वाली है T W O B, then team eight bit, Carpe Diem, Mogo esports and these teams. Then group B में देखने को मिलेगी V X T, team Godlike, Reckoning and these teams. And group C में होने वाली है Orangutan, Teamxspark, Blind and these teams. Further guys अगर हम अगले चार दिन के मैचेस की बात करें तो हमको टोटल 24 मैचेस देखने को मिलेंगे, जहां पर हर एक टीम 16 मैचेस खेलेंगे एंड एक दिन में हर एक टीम के हमको चार मैच देखने को मिलेंगे। और गाइस नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं टीम क्रो के बारे में। तो इनके बारे में गाइस पूरा मैटर मैंने आपको एक्सप्लेन किया था। बेसिकली जहां पर BMPS के मैचेस के टाइम पर इनको बैन मिल गया था, जिसके बारे में फर्दर लाइव स्ट्रीम से Godlike क्रो बात भी किए थे। बट जस्ट कुछ टाइम पहले हमको टीम क्रो की तरफ से एक स्टोरी देखने को मिली जहां पर वो ये लिख दे thank you Parth. Basically guys ये प्लेयर पार्थ हमको टीम क्रो का पार्ट अब देखने को नहीं मिलेंगे। एंड गाइस BMPS टीम्स के बारे में बात कर रहे हैं तो नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं Lolzzz के बारे में। अब पास में गाइस हमको कुछ ऐसी चीज सुनने को मिली थी कि Bgmi Player जो कि कॉम्पिटिटिव खेलते हैं वो सुपीरियर होते हैं एंड क्लासिक प्लेयर नहीं होते उनके सामने ऐसा कुछ। तो ये चीज के बारे में गाइस Lolzzz रिप्लाई किए जो कि अपनी टीम को राउंड थ्री तक लेके आए। बेसिकली सेट कि even if you are classic player आप खेल सकते हो कॉम्पिटिटिव। एग्जैक्टली उनके क्या वर्ड्स थे आप खुद ही सुन लीजिए।
होगा जो हमको थोड़ा सा ऊपर नीचे देगा, बट ठीक है, जो होना था सो हो गया।
Shade hi bro.
अभी और थोड़ा ग्राइंड करके आना पड़ेगा, बट इतना ग्राइंड के लिए मेरे पास टाइम नहीं है, तो अभी के लिए मैं ड्रॉप करूंगा कॉम्पी पुम्पी। अभी अपन वापस से बैक टू अपना ये क्या बोलते हैं क्लासिक्स है, रैंक पोजिशन ये सब करेंगे।
Accept every situation with a smile and move on.
But यार एक चीज तो मानना पड़ेगा, देखो ये क्लासिक प्लेयर वगैरह कुछ नहीं होता है।
पता नहीं क्यों आज दिल दुखी है, आज जिम भी नहीं।
जो भी बोलते हैं ना ये क्लासिक प्लेयर है, ये ये प्लेयर है, वो प्लेयर है, भाई कुछ नहीं है। तुम्हारे सामने ही बैठा हूँ मैं भी चार साल क्लासिक खेला हूँ, कितना चार साल, बस एक महीना मैंने कॉम्पी वाली लॉबी खेली, उससे मेरे को समझ आ गया कि भाई यहाँ पे कैसा खेलना है, और मैं राउंड थ्री तक पहुंच गया। तुम समझ रहे हो, कुछ नहीं है ये क्लासिक प्लेयर ये वो कुछ नहीं है भाई। अगर तुमको भी करना है कॉम्पी भाई कुछ नहीं है, चार बंदे पकड़ो, अपना ग्राइंड शुरू करो, टी थ्री लॉबीज खेलते रहो, फिर क्वालिफाई हो के आगे पहुंच जाओ। ये ये बोलने वाले बोलते रहेंगे, कुछ नहीं है क्लासिक। भाई मैं भी बन गया ना, अभी कंटिन्यू करूंगा मैं, अब सिर्फ एक ही महीना कॉम्पी खेला हूँ। अगर मैं एक साल खेलूंगा ना पक्का मैं लैंड खेल लूंगा पक्का। मेरे पास टाइम नहीं है ब्रो कॉम्पी वूम्पी का, मैं खेलूंगा, ऐसा नहीं कि एकदम से छोड़ दिया। अभी कोई अच्छा टूर्नामेंट आएगा वापस उसके एक महीने पहले से मैं शुरू कर दूंगा ग्राइंड वगैरह, वैसे खेलूंगा, बट वो नहीं है कि बारह के बारह महीने मैं कॉम्पी खेलूँ।
और गाइस नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं Pubg mobile के बारे में। क्या एक बार फिर से Pubg mobile India में वापस आ रहा है? पहले ऐसे गाइस हमको एक स्टोरी देखने को मिली थी, आप अभी स्क्रीन पर देख सकते हो, PUBG mobile is coming back. तो ये टाइम पर जब सरदार जी वाईटी लाइव कर रहे थे वो भी ये चीज के बारे में रिएक्ट किए थे, आप देखिए।
पबजी वापस आ न्यूज़ सुना। अरे हाँ मैंने देखा डेल्टा ने स्टोरी डाल दी है कि पबजी वापस आ रहा है। देखो ऐसा है मित्र, ये मीटिंग हुई है, ये हुई है, वो हुई है, लोगों ने स्टोरी डाल दी है, मुझे अभी तक कुछ नहीं पता इसके बारे में। अगर आता है बहुत खुश होऊंगा मैं, बहुत मजा आएगा। नहीं आता है कोई बात नहीं, बीच में अभी भी फोकस ऑन this. जो आ सकता है कि पीछे मत पड़ो, जो है तुम्हारे पास उसके पीछे लगे रहो। अगर आता है तो हाँ हमें ग्लोबल इवेंट्स खेलने का मौका मिलेगा, पुराने दिन वापस आ जाएंगे शायद, ये मैं एक्सपेक्ट करता हूँ भाई, पुरानी कम्युनिटी की इंगेजमेंट वापस आ जाएगी। PUBG is actually a very big brand name, ऊपर से नए स्पॉन्सर्स आएंगे, इंटरनेशनल ऑर्ग्स की एंट्री और ईजी हो जाएगी।
अब पर्सनली तो गाइस I don't think तो ऐसा कुछ भी होने वाला है, बट अगर तो होता है सबसे पहले अपडेट्स गाइस आपको दे दूंगा। एनीवेज नेक्स्ट एक अपडेट निकल कर आती है Teamxspark sarang की तरफ से। तो क्या BMPS के टाइम पर हमको कुछ सर्वर ग्लिचेस भी देखने को मिले थे? पहले ये चीज के बारे में गाइस वो लाइव स्ट्रीम पर बात किए कि एग्जैक्टली मैचेस में क्या हुआ था, एंड साथ ही में कुछ लोग उनको global e sports and मवी के बारे में लिख रहे थे, तो ये सब पर वो ये कहे।
सैड फॉर जी एंड मावी। हाँ पता नहीं जी का भी क्या सीन है उनका, इतना ज़्यादा वो रोस्टर चेंजेस, कभी मावी खेल रहा है कभी नहीं खेल रहा है, पता ही नहीं क्या सीन है उनका।
पूरा उसमें सर्वर ग्लिच हो रहा था भाई।
वही सर भाई ऐसा लैग हो रहा था, कभी पीओवी स्ट्रीम किया था दिखाऊंगा, कल दिखा दियो तो स्ट्रीम तो करेगा ही, इसके स्ट्रीम पे देखना।
हाँ, कल मैं दिखा दूंगा कैसे तुम्हारे थे।
और ऐसा नहीं सिर्फ हमारा हो रहा है, आईएस का बंदा भी एएफके था।
और गाइस नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं वैलोरेंट के one of the most famous player TenZ के बारे में। अगर तो उनके बारे में गाइस आपको नहीं पता तो लोग इनको वैलोरेंट का गोट, फेस ऑफ वैलोरेंट भी बोलते हैं। एंड आज इनकी तरफ से हमको एक वीडियो देखने को मिली, बेसिकली ये वैलोरेंट कॉम्पिटिटिव से रिटायर ले लिए। फर्दर इस पर बात करते हुए ये लिखे, ऑब्वियसली ये मेरे लिए एक ईजी डिसीजन नहीं था, बट ये साल के शुरुआत में मैंने सोच लिया था कि मैं रिटायरमेंट लूंगा ये साल में। एंड साथ ही में मैंने अपने आपको बोला था कि मैं अपना पूरा बेस्ट देने वाला हूँ अभी। एंड फॉर्चुनेटली वो चीज हो भी गई, हम लोग काफी सारी ट्रॉफीज भी जीत गए। फिर ये चीज के बारे में गाइस फर्स्ट ऑफ ऑल हमको स्काउट की तरफ से भी एक स्टोरी देखने को मिली थी, वो ये लिखे लेजेंड। Then तन्मय भट्ट भी ये चीज को शेयर करते हुए ये लिखे नो, एंड ऑडियंस के भी गाइस हमको काफी सारे रिएक्शन देखने को मिले, काफी लोग ये चीज के बाद इमोशनल भी हो रहे थे। और गाइस अब देख लेते हैं BMPS के कुछ रिएक्शंस। तो guys unfortunately Carnival Gaming semifinals के लिए क्वालिफाई नहीं कर पाए। फिर Goblin की तरफ से हमको एक मैसेज देखने को मिला था, वो ये लिखे I don't know what to say, इतना सारा एफर्ट लगाने के बाद भी we fail to qualify and make you guys proud. आप लोग को डिसअपॉइंट करने के लिए we are extremely sorry, thanks for supporting us, we'll work harder. Then इसके बाद गाइस हमको अक्षत का भी एक रिएक्शन देखने को मिला था, वो ये लिखे first official tournament as an IGL, हर किसी किस्मत में नहीं फाइनल ले जाना, हार्ड लक। एंड साथ ही में गाइस टीम रेकनिंग क्वालिफाई हो गए, तो इसके बाद उनकी तरफ से हमको एक मैसेज देखने को मिला था, वो ये लिखे 22 लाख परफॉर्मेंस। एंड इसके बाद गाइस वो ऐसे ट्वेल्व सीट को भी थोड़ा सा ट्रोल कर दिए। 19 अगस्त को सीट की तरफ से हमको एक ट्वीट देखने को मिला था जहां पर वो ये लिखे यूपीआई देना 22 लैक्स भेजने हैं। तो इसके रिस्पॉन्स में वो एक क्यूआर शेयर करते हुए ये लिखे scan the QR given below to pay. और गाइस नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं BMPS में team Bliss and team Silly के बारे में। तो गाइस ये दोनों टीम हमको ट्राइडेंट से देखने को मिली है, जिसके रिलेटेड रिप्लाई करते हुए Ghatak bhai ये लिखे the talent in these tier one BGMI teams is unreal, India में बीजीएमआई ई स्पोर्ट का future is set to be on another level, आप सब भी तैयार हो जाओ for the next generation of champions. और गाइस नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं कुछ प्लेयर्स के Semi finals के ड्रॉप्स के बारे में। तो सोमराज की टीम वीएक्सी का ड्रॉप होने वाला है एल पोजो, जिसके बारे में वो ये लिखे जो आएगा मरेगा, अगर किसी को ईगो क्लैश करनी है तो आ जाना। Then fierce की तरफ से भी गाइस हमको एक स्टोरी देखने को मिली थी, पोचिंकी को शेयर करते हुए ये लिखे जो आएगा मरेगा। और गाइस नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं रेगल टोस एंड टीम 8 बीट के बारे में। तो गाइस पास में हमको रेगल टोस टीम 8 बीट में देखने को मिले थे, तो ये चीज के बारे में आज जूसी लाइव स्ट्रीम पर बात किए, आप देख लो।
रेगा उसके बाद बता रहा हूँ ना, रेगा का सीन उसके बाद का बता रहा हूँ। फिर बीच हमारी टीम को छोड़ के चला गया। फिर रेगा तो हमारा फिफ्थ था, बट मेरे को था कि भाई रेगा के साथ ही अब खेलते हैं। सब कुछ ये हो गया था कि नहीं भाई अब रेगा के साथ खेलते हैं। इनफैक्ट जो दिवाली बैटल का लान था वो मैंने बोल रेगा बोला था कि रेगा तो ही खेलेगा वो लान हमारे साथ, और मैंने मतलब माइंड में बना लिया था कि अब रेगा के साथ ही कंटिन्यू करेंगे, कोई नहीं बीच चला गया, मैं मैडमैन माइटी और रेगा खेलेंगे। बट उस लैन के टाइम पे रेगा का कुछ वो आ गया था इवेंट सिंगापुर में, तो फिर अपन को लेना पड़ा ऐसी कोई प्लेयर। तो फिर मेरे को ये था कि यार ऐसे तो आगे भी होता रहेगा, क्यों ना एक अच्छा और प्लेयर ही ले लेते हैं या फिर कुछ कर ले। उसके बाद चलो कंटिन्यू करता हूँ बाद में।
और गाइस नेक्स्ट एक अपडेट निकल कर आती है Godlike admino की तरफ से। तो Godlike हैवान के व्लॉग से गाइस हमको एक पार्ट देखने को मिला था जहां पर एडमिनो बात की है यंग टैलेंट्स के बारे में।
यंग प्लेयर्स को क्या एडवाइस देगा कि कैसे आ सकते हो, क्या कर सकते हो तुम लोग टॉप लेवल पे पहुंचने के लिए, ई स्पोर्ट्स में आने के लिए, कुछ एडवाइस?
डिसिप्लिन ही है मेन तो, मतलब आपका जो लगन रहेगा आपके गेम के उसके लिए, मतलब अगर आप सही में अगर आपको कुछ करना है, मतलब आपके इंटेंशन अगर सही है कि आपको मतलब टॉप पे एज अ प्लेयर जाना है, मतलब मतलब लॉन्ग टर्म के लिए रहना है, तो उसके लिए मतलब मेहनत, मतलब शॉर्टकट नहीं है कोई, मेहनत ही लगेगी उसके लिए।
हाँ। हाँ। हाँ, हाँ। राइट। हम्म।
और मेहनत आपकी अगर होगी, मतलब लेजिट मेहनत होगी, तो आपको अपने आप ही सब मिल जाएगा।
हम्म।
और गाइस नेक्स्ट एक अपडेट निकल कर आती है टीम और ओरंगुटैन प्लेयर्स की तरफ से, वो बात किए मेजी के पनौती के बारे में जो कि उनकी टीम के बारे में रिवर्स ही लग गई। एंड साथ ही में गाइस वो बात किए फिक्सिस के सपने के बारे में जो कि मैंने कल की वीडियो में आपको बताया था। बेसिकली जहां पर मैचेस से पहले फिक्सिस ये अनाउंस कर दिए थे कि मेरे को एक सपना आया है कि आज के लास्ट मैच में टीम ओरंगुटैन चिकन निकाल के क्वालिफाई कर जाएगी। एंड सेम चीज गाइस हमको देखने को भी मिली थी। तो ये चीज पर रिएक्ट करते हुए ओरंगुटैन प्लेयर्स ये कहे
मेजी क्या मेजी मेजी मैंने सुना कि कुछ तो कुछ तो उल्टा हाँ उल्टा हाँ उल्टा कर्ज लगा दिया था भाई ने।
मेजी भाई ने हमारा बोल दिया था ओजी का जीजी। रिस्पेक्ट प्लस हाँ रिस्पेक्ट प्लस अच्छा हुआ भाई।
वही। अच्छा हुआ बहुत अच्छा हुआ।
फिक्सेस भाई ने ट्वीट डाला था कि मुझे सपना आया।
हाँ ना भाई फिक्सेस भाई ने भाई सुबह बारह बजे ट्वीट डाल दिया था कि लास्ट मैच वही चिकन मार लेगी।
भाई लेकिन ये बात है फिक्सेस प्रो है ना जो वो हमेशा सपोर्ट करता है ओजी को।
यस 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 ओजी को भी नहीं हमको ही पता है। मेरे को भाई ओआर के टाइम से सपोर्ट करते हैं जब भी डाउनफॉल वगैरह भी था ना बहुत।
हाँ वो तो है। फिक्सेस प्रो हमेशा आते हैं लाइन में कि गाइस तुम लोग का अच्छा खेलना है ये वो ये वो।
निंजा बेकार खेल रहा। भाई स्टार्टिंग में थोड़ा इधर उधर हो जाता है भाई न्यू टीम है ना उसकी भी। वो उससे पहले नहीं खेला कभी उनके साथ। और सीधा पहला ऑफिशियली वो है टूर्नामेंट उनका। तो भाई उसके साथ हो गया, जब वो फॉर्म में आने लगा तब थोड़ी इधर उधर हो गई ना चीज़ें। पूरी टीम के साथ ही हुई होगी भाई, अकेला थोड़ी हक रहा है वो भी। अगर तुम सोल की बात कर रहे हो, उस टाइम निंजा मार रहा था भाई, तब कहाँ गए थे तुम? वही है भाई, अगर जो प्लेयर नॉक होगा तुम उसको हेट दोगे और जो प्लेयर मारेगा, समझ रहे हो ना फिर फुल सपोर्ट जाएगा।
तो बस गाइस फ़िलहाल की वीडियो में इतना ही था। वीडियो पसंद आए तो गाइस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।